तो यहाँ पर आप देखिएगा जब ये वोल्टेज हमारे शॉर्ट होंगे तो यहाँ पर एलईडी ऑन हो जाएगी और ये जो डिस्प्ले है ये हमारी ज़ीरो वोल्टेज शो करेगी। तो आप देख सकते हैं वोल्टेज हमारे ड्रॉप हो गए और यहाँ पर एलईडी ऑन हो गई। और जैसे ही हम हटा देंगे दोस्तों short circuit को तो हमारा ये जो एलईडी है दोस्तों, यानी कि जो सप्लाई है वो वापस से हमें मिल गई। हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Ashish Tech Guruji YouTube channel की एक और नई Video में। दोस्तों इस Video के अंदर मैं आपको एक ऐसा project बनाकर दिखाने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल हो सकता है। तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों, कभी भी आपके पास कोई इस प्रकार का अगर कोई छोटा सा सर्किट बोर्ड है जिसे आप टेस्ट करना चाहते हैं, बट अगर आपके पास उस समय कोई बैटरी सोर्स नहीं है या आपके पास कोई वेरिएबल सप्लाई नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको इसे टेस्ट करने के लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों उसके सोल्यूशन के लिए मैंने आपको इस Video के अंदर एक project बनाकर दिखाया है, जैसे कि आप देख सकते हैं वो ये project है दोस्तों। तो दोस्तों इस डिवाइस का यूज करके हम किसी भी छोटे से या फिर किसी भी बड़े बोर्ड के अंदर वोल्टेज को इंजेक्ट या फिर अप्लाई करके वहां पर उसके अंदर टेस्टिंग कर सकते हैं, उसे ऑन भी कर सकते हैं और ये भी चेक कर सकते हैं कि क्या उस बोर्ड के अंदर कोई short circuit है या उसके अंदर कोई फॉल्ट तो नहीं है। तो दोस्तों सभी चीजें हम इस बोर्ड के अंदर या किसी भी बोर्ड के अंदर टेस्ट कर सकते हैं इस डिवाइस का यूज करके। तो चलिए दोस्तों इस Video के अंदर हम देख लेते हैं कि कैसे हम बनाएंगे इस project को और इसके अंदर कौन से पार्ट्स का यूज करा गया है इसे बनाने के लिए और इसे कैसे बनाना है। तो कंप्लीट डिटेल्स दोस्तों आपको इस Video के अंदर देखने को मिल जाएंगी। प्लीज Video को बिना स्किप करे फुल वॉच करिएगा एंड तक। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या डाउट होता है इस project को बनाने से रिलेटेड तो प्लीज आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों बिना समय बर्बाद करते हुए स्टार्ट करते हैं इस Video को एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो गाइज इस project को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक बूस्ट कन्वर्टर मॉड्यूल। तो यहाँ पर इसका नंबर आप देख सकते हैं, तो ये है दोस्तों गोल्ड 6009 नंबर का बूस्ट कन्वर्टर। और दोस्तों इसका यूज़ करके ही हम इस project को बनाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा, जैसा कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर यहाँ पे मैंने एक अलग से डायोड को लगाया हुआ है। तो दोस्तों ये जो मेरा मॉड्यूल है ये पहले ख़राब हो गया था, तो इसे मैंने रिपेयर करा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक शॉर्ट की डायोड होता है, तो वो डायोड दोस्तों मेरे पास एसएमडी वर्जन में नहीं था, इसलिए मैंने यहाँ पर डीआईपी वर्जन वाला यहाँ पर डायोड लगा के इसे रिपेयर करा था। इसलिए मैंने आपको ये बता दिया है कि आपको ये ना लगे कि इसके अंदर मैंने कुछ चेंजमेंट करा है। दोस्तों ये नॉर्मल सा ही बूस्ट कन्वर्टर है। तो चलिए दोस्तों इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप जो ये इसका पोटेंशियोमीटर देख रहे हैं, जो कि यहाँ पर मल्टी टर्न पोटेंशियोमीटर होता है दोस्तों, इसे हम निकाल देंगे और यहाँ पर हम लगाएंगे दोस्तों कुछ इस प्रकार से मॉडिफाई किया हुआ पोटेंशियोमीटर। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक वॉल्यूम के ऊपर इस पोटेंशियोमीटर को कुछ इस प्रकार से सेट करके इसे गन से अच्छी तरह से पैक कर दिया था।
तो दोस्तों इसको कैसे बनाते हैं इसका मेरे चैनल पर पहले भी मैंने Video में बता रखा है, तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस Video में देख सकते हैं कि इसे कैसे बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम इस वाले पोटेंशियोमीटर को निकाल कर ये वाले पोटेंशियोमीटर को लगा देते हैं। और दोस्तों यहाँ पर इस project को बना के लास्ट में मैं आपको इसे एक कैबिनेट के अंदर पैक करके दिखाऊंगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो कैबिनेट है इसके अंदर मैं इसे पैक कर दूंगा। तो यहाँ पर पहले से ही मैंने सभी कटिंग्स करके रखी हुई है। दोस्तों ये मेरे पास एक एस एम पी एस का कैबिनेट था, उसका ही ये मैंने यूज़ कर लिया है। तो लास्ट में दोस्तों मैं इसे पैक करके इसके अंदर आपको दिखा दूंगा, बट उससे पहले आपको कनेक्शन समझाने के लिए मैं यहाँ पर स्केलेटन मोड में इसे बनाकर दिखाऊंगा। तो चलिए यहाँ पर मैं इस पोटेंशियोमीटर को रिमूव कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हम सोल्डरिंग आयरन से इसे रिमूव करेंगे। तो इसे हमने रिमूव कर लिया है दोस्तों। और जैसे ही इसके कनेक्शन थे एज it is हम यहाँ पर इस वाले पोटेंशियोमीटर के कनेक्शन कर लेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसे क्लीन कर लेते हैं सोल्डर पॉइंट्स को। और यहाँ पर हम फ्रंट साइड से या बैक साइड से इसके कनेक्शन कर सकते हैं, तो मैं फ्रंट से ही कर दूंगा। तो चलिए यहाँ पर हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप सभी देख सकते हो मैंने पोटेंशियोमीटर के कनेक्शन कर दिए हैं। और इस वाले पोटेंशियोमीटर का आप यूज़ बाद में कर सकते हैं, या फिर दोस्तों इस वाले ही पोटेंशियोमीटर का यूज़ करके आप ऐसा इसे बना सकते हो। तो जैसा भी आप मॉडिफाई करना चाहें आप अपने अकॉर्डिंग भी इसे कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको इसके कनेक्शन बता दिए हैं। तो दोस्तों इसके कनेक्शन करने के बाद अब हमें यहाँ पर एक और सर्किट चाहिए, तो उसका भी Circuit Diagram का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो ये है दोस्तों वो सर्किट, और इसे हम short circuit protection circuit भी कहते हैं। तो दोस्तों ये जो सर्किट आप देख रहे हैं ये ऑटोमेटिक short circuit protection है। जब भी इसके आउटपुट में short circuit होता है तो ये power supply को कट ऑफ भी कर देगा, और जैसे ही आप short circuit को रिमूव करेंगे ये वापस से power supply को वहां पर स्टार्ट कर देगा। तो ये ऑटोमेटिक वर्क करता है। तो इसका Circuit Diagram का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और यहाँ पर आपको इसका Circuit Diagram शो भी हो रहा होगा। तो दोस्तों इसे अब हम साइड में रख लेते हैं, और जो बाकी के पार्ट्स हैं उसे भी मैं ले लेता हूँ और इसके सारे कनेक्शंस मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हम एक बैटरी ले लेंगे 3.7 वोल्ट की। तो ये लिथियम आयन बैटरी है दोस्तों। और यहाँ पर हमें चाहिए होंगे कुछ कनेक्टर्स, जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक टाइप सी चार्जिंग कनेक्टर है, और ये हमारा 12 वोल्ट डीसी आउटपुट के लिए हमने यूज़ करा है एक जैक। तो ये दोनों कनेक्टर हमें चाहिए होंगे। और यहाँ पर हमें चाहिए होगा एक S P S T switch. तो यहाँ पर आप कोई भी S P S T switch ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने छोटे साइज का S P S T switch use करा है। तो इसके बाद हमें चाहिए होगा एक charging module lithium ion battery के लिए। तो जैसा कि दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, इन सभी पार्ट्स को हम एक कैबिनेट के अंदर पैक करेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग ही मैंने सभी पार्ट्स को मॉडिफाई करके रखा है। और इसके बाद यहाँ पर हम कनेक्ट करेंगे हमारा चार्जिंग मॉड्यूल। यहाँ पर हम इसको एक्सपेंड करने के लिए यूज़ करेंगे एक यहाँ पर टाइप सी कनेक्टर। तो इसका यूज़ करके हम इसमें इनपुट देंगे। तो यहाँ पर इस प्रकार से इसके कनेक्शंस कर देने हैं हमें। तो चलिए इसके भी कनेक्शंस हम कर लेते हैं।
तो नेगेटिव दोस्तों यहाँ पर कनेक्ट होगा और पॉजिटिव यहाँ पर, यहाँ पर इंडिकेशन पहले से ही होता है। तो यहाँ पर हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं यहाँ पर। दोस्तों इस project का जो Circuit Diagram है ये भी मैं आपको इस Video के अंदर दे दूंगा और लिंक भी आपको मैं दे दूंगा दोस्तों उसे डाउनलोड करने का। तो प्लीज़ आप इस Video को बिना स्किप करे फुल वॉच करिएगा। तो आप देख सकते हैं इसे हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट है। इसके बाद दोस्तों अब हम ले लेंगे हमारी लिथियम आयन बैटरी और इसके पॉजिटिव और नेगेटिव साइड पर हम दो दो वायर्स को कनेक्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको कनेक्ट करना है दोस्तों। और इसके बाद गाइज अब हम यहाँ पर अपना जो चार्जिंग मॉड्यूल है इसे हम ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो अभी हमने कनेक्ट करा है। हम यहाँ पर चार्जिंग मॉड्यूल के साथ इस बैटरी को कनेक्ट कर देंगे। तो इसमें से एक एक वायर का यूज़ करेंगे हम पॉजिटिव और नेगेटिव का, और उसको हम दोस्तों मॉड्यूल के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों दो वायर्स का यूज़ करके हम इसके अंदर मॉड्यूल के साथ इसे कनेक्ट कर देंगे पॉजिटिव और नेगेटिव को। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर दो हमने कनेक्शंस कर दिए हैं पॉजिटिव नेगेटिव बैटरी के, जो कि दोस्तों हमारे इस मॉड्यूल के थ्रू इस बैटरी को चार्ज करने के लिए कनेक्शन हो गए हैं। और यहाँ से दोस्तों हम चार्जर का इनपुट करेंगे और ये हमारा इंडिकेशन के लिए हो गया। तो इस टाइप से दोस्तों मैंने इसके कनेक्शन कर लिए हैं। अब दोस्तों ये जो दो वायर्स हैं इसमें से पॉजिटिव वाले के साथ हम स्विच के कनेक्शन करेंगे। तो दोस्तों इस स्विच का कनेक्शन हम यहाँ पर कर देते हैं। तो ये दोस्तों हमारा एक कनेक्शन हो गया स्विच पर। और यहाँ से दोस्तों हम एक और वायर का कनेक्शन ले लेते हैं। गाइस मैंने एक और वायर का पीस ले लिया है और इसे हम स्विच के दूसरे पॉइंट के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से वायर कनेक्ट कर लिया है दोस्तों। तो ये हमारा बैटरी का पॉजिटिव हो गया और ये हमारा नेगेटिव हो गया। और दोस्तों अब हम इन दोनों वायर्स को कनेक्ट कर देंगे हमारे मॉड्यूल के साथ। तो ये है दोस्तों हमारा मॉड्यूल जो कि अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। इसके साथ हमने इसको जो पोटेंशियोमीटर है उसे कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो इसका इनपुट है दोस्तों वहाँ पर हम पॉजिटिव निगेटिव के कनेक्शन कर देते हैं। तो ये जो दोस्तों हमारा बैटरी का नेगेटिव है इसे हम मॉड्यूल के निगेटिव इनपुट के साथ कनेक्ट करेंगे। और इसके बाद दोस्तों ये जो हमारा स्विच से वायर आ रहा है बैटरी का, इस वाले पॉजिटिव वाले वायर को कनेक्ट कर देंगे हम इनपुट में पॉजिटिव पे।
तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों ये कनेक्शन हो गया है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको इस मॉड्यूल को ऑन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ से हम स्विच को ऑन कर देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक ब्लू कलर की एलईडी ऑन हो गई है। तो इससे दोस्तों हमें पता चलता है कि हमारा जो सर्किट है वो वर्क कर रहा है। अब हम यहाँ पर आउटपुट में पहले वोल्टेज चेक करेंगे कि ये जो बूस्ट कन्वर्टर है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आपको ये ना लगे कि ये मैंने चेंज करा हुआ है या कुछ इसमें मॉडिफाई करा है, तो इसलिए पहले मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करके दिखा रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पर मैं मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पर सेट कर रहा हूँ। इसके बाद गाइज अब हम यहाँ पर पहले वोल्टेज चेक करेंगे और फिर यहाँ पर वोल्टेज बूस्ट करके भी देखेंगे। तो पॉजिटिव पे मैंने पॉजिटिव लगा दिया और नेगेटिव पे नेगेटिव। तो दोस्तों ये जो मॉड्यूल है दोस्तों ये पहले से ही वोल्टेज को बूस्ट करके हमें दे रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 वोल्ट। तो यहाँ पे गाइज आप देखिएगा यहाँ पे मैं वोल्टेज को डाउन कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों अब यहाँ पर हम आगे इसके साथ एक short circuit protection का कनेक्शन कर देते हैं। तो गाइज ये जो सर्किट मैंने आपको दिखाया था अब हम इसके कनेक्शन इस सर्किट के साथ करेंगे। गाइज ये जो बूस्ट कन्वर्टर का आउटपुट है इन दोनों वायर्स को हम कनेक्ट कर देंगे इस सर्किट के इनपुट में, और इनपुट का कनेक्शन कहाँ पर है ये मैंने आपको Circuit Diagram में बता रखा है और इस सर्किट बोर्ड के अंदर मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक इंडिकेशन दिया हुआ था आउट का, तो ये हमारा आउट का पॉइंट है। यानी कि दोस्तों अगर मैं आपको ईजी तरीके से बताऊं तो ये दोस्तों हमारा आउट का पॉजिटिव है और ये नेगेटिव पॉइंट है। और यहाँ पर दोस्तों ये हमारे इनपुट का नेगेटिव है, जो कि इनपुट और आउटपुट का नेगेटिव कॉमन है, और ये हमारा इनपुट का पॉजिटिव है। बूस्ट कन्वर्टर का आउटपुट है वो हमें यहाँ पर और यहाँ पर कनेक्ट कर देना है, पॉजिटिव नेगेटिव के कनेक्शन। यहाँ पर गाइज मैं दो वायर को कनेक्ट कर लेता हूँ और उन दोनों वायर्स को हम कनेक्ट कर देंगे इस बूस्ट कन्वर्टर के आउटपुट के साथ। तो चलिए यहाँ पर हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हम सर्किट बोर्ड के साथ कनेक्शन कर देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था जो इनपुट है इस पे हम एक पॉजिटिव और निगेटिव के कनेक्शन करेंगे। तो पॉजिटिव के लिए यहाँ पे मैं इस वाले वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये हमारा पॉजिटिव इनपुट हो गया दोस्तों, और निगेटिव के लिए हम यहाँ पर एक वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। और इन दोनों वायर्स को दोस्तों अब हम कनेक्ट कर देंगे हमारे बूस्ट कन्वर्टर के आउटपुट के साथ। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इस तरह से कनेक्शन इसलिए करके दिखा रहा हूँ दोस्तों क्योंकि अगर मैं इसे कैबिनेट के साथ बनाऊंगा तो आपको कनेक्शंस देखने में थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा दोस्तों, और आप हो सकता है कनेक्शंस आपको ना समझ में आए। तो इस वजह से दोस्तों मैं आपको इसे विदाउट कैबिनेट के पहले बनाकर दिखा रहा हूँ।
और यहाँ पर दोस्तों अब हम आउटपुट का वायर कनेक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो बूस्ट कन्वर्टर का जो आउटपुट है वो हमारे इस short circuit protection के इनपुट में जाएगा और दोस्तों इसका जो आउटपुट है वो हमारे डायरेक्ट आउटपुट के डीसी सॉकेट के साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पर मैंने सॉकेट के साथ दो वायर को कनेक्ट कर दिया है और अब हम इन वायर्स के कनेक्शन कर देंगे हमारे protection circuit के साथ। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था आउटपुट में निगेटिव हमारा कॉमन रहेगा और दोस्तों जो पॉजिटिव है वो यहाँ पर इस सर्किट के आउटपुट से हम कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों ये हमारा इनपुट का कनेक्शन हो गया और ये हमारा आउटपुट का। गाइज यहाँ पर हमारे सारे कनेक्शंस कंप्लीट हो चुके हैं और दोस्तों इसका जो आउटपुट है वो हमें डायरेक्ट इस डीसी सॉकेट के थ्रू अब मिल जाएगा। बट दोस्तों आउटपुट में हम यहाँ पर कितने वोल्टेज आ रहे हैं इसे चेक करने के लिए यहाँ पर एक वोल्ट मीटर भी कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक वोल्ट मीटर ले लिया है, मिनी डीसी वोल्ट मीटर। तो चलिए इसे मैं निकाल लेता हूँ और इसका यूज करके हम इसे बनाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एक मिनी डीसी वोल्ट मीटर ले लिया है, आप देख सकते हो। और दोस्तों इसके कनेक्शंस कैसे करने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ गाइस। तो ये जो हमारे दो वायर्स हैं पॉजिटिव और निगेटिव के हैं। ये जो येलो वाला वायर है ये दोस्तों हमारा वोल्टेज सेंस करता है। तो जो पॉजिटिव निगेटिव के कनेक्शन है दोस्तों इसे हमें कनेक्ट कर देना है हमारे बूस्ट कन्वर्टर के इनपुट के साथ। और दोस्तों इसके बाद ये जो हमारा येलो वाला वायर है इसे हमें कनेक्ट कर देना है हमारे आउटपुट के डीसी सॉकेट पे जो रेड वाला यानी कि जो पॉजिटिव वाला पॉइंट है वहां पर। तो चलिए इसके हम कनेक्शंस कर लेते हैं। तो इनपुट में हम पॉजिटिव निगेटिव कनेक्ट कर देंगे इस बूस्ट कन्वर्टर के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं पॉजिटिव को कनेक्ट कर दूंगा पॉजिटिव के साथ और नेगेटिव को कनेक्ट कर दूंगा यहाँ पर बूस्ट कन्वर्टर के निगेटिव के साथ। तो यहाँ पर दोस्तों इनपुट के कनेक्शन हो चुके हैं हमारे वोल्ट मीटर के। इसके बाद दोस्तों ये जो हमारा सेंस वाला वायर है इसे हमें कनेक्ट कर देना है आउटपुट डीसी सॉकेट के पॉजिटिव के साथ। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा वोल्ट मीटर का भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले एक बार हम इसे क्रॉस चेक कर लेते हैं ऑन करके, और इसके बाद दोस्तों मैं फिर इसे कैबिनेट में पैक कर लूँगा और उसके बाद हम इसकी फुल टेस्टिंग देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसे ऑन करता हूँ। तो यहाँ पर हम इसे ऑन कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर हमें आउटपुट में शो हो रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हो। और दोस्तों ये जो आपको फ्लिकरिंग दिख रहा होगा ये आपको मैंने काफी सारी वीडियोस के अंदर बता रखा है। जो हमारी एलईडीज होती हैं वो जब यहाँ पर डिस्प्ले में ऑन होती हैं तो दोस्तों वो फ्लिकरिंग करते हुए यानी कि बहुत हाई फ्रीक्वेंसी पर वो ब्लिंक करते हुए ऑन होती हैं। तो उससे दोस्तों हमारा जो कैमरा है वो कैप्चर कर लेता है। इस वजह से कुछ आपको ब्लिंकिंग करती हुई एलईडी शो होती है वीडियोस के अंदर। तो इस वजह से दोस्तों यहाँ पर आपको ये ब्लिंकिंग करती हुई लग सकती है, बट यहाँ पर रियल में आप देखेंगे तो ये कांस्टेंट वोल्टेज शो कर रही है।
तो अब यहाँ पर दोस्तों हम चेक करते हैं इसे बूस्ट करके। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर 4.6 वोल्टेज है, तो यहाँ पर मैं वोल्टेज को बढ़ा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वोल्टेज इंक्रीज हो रहे हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से वोल्टेज इंक्रीज होते हैं। और इसके बाद दोस्तों ये जो हमारा आउटपुट का सॉकेट है, यहाँ से हम आउटपुट को ले सकते हैं। और चलिए यहाँ पर मैं short circuit को एक बार ऑन करके दिखाता हूँ। इसके बाद हम इसे पैक कर लेंगे और उसके बाद हम टेस्ट भी करेंगे। तो short circuit के लिए दोस्तों जो आउटपुट है इसे मैं डायरेक्ट शॉर्ट करता हूँ और आप देखिएगा यहाँ पर जीरो वोल्टेज शो करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं short circuit protection हमारा ऑन हो गया है और वोल्टेज जीरो हो गए हैं। और जैसे ही प्रोटेक्शन को मैं हटाऊंगा दोस्तों तो वोल्टेज आ जाएंगे और रेड कलर की एलईडी हमारी ऑफ हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एट वोल्टेज वापस से आ चुके हैं, आप देख सकते हो। और जो हमारी एलईडी है दोस्तों ये ऑफ हो गई है। तो मैं फिर से एक बार आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं वोल्टेज जीरो हो गए, एलईडी ऑन हो चुकी है। और यहाँ पर अगर हम short circuit हटाते हैं तो वोल्टेज आ जाएंगे और सर्किट हमारा वापस से इंडिकेशन यहाँ पर हमारा ऑफ हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये स्मार्ट project हमारा वर्क करता है। तो चलिए अब यहाँ पर हम इसे कंप्लीट कैबिनेट के अंदर पैक कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं इस कैबिनेट के अंदर इस पूरे project को पैक कर लेता हूं दोस्तों अच्छी तरह से। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से मैंने पहले से ही यहाँ पर कटिंग्स वगैरह करके रखी हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इसे कंप्लीट पैक करके मैं आपको पहले दिखा दूंगा, इसके बाद हम इसे टेस्ट भी करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब इस पूरे सर्किट को इस कैबिनेट के अंदर मैं पैक कर लेता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप सभी देख सकते हो मैंने इसे कंप्लीट पैक कर लिया है इस कैबिनेट के अंदर है, तो आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से दोस्तों मैंने इसके कनेक्शंस करे हैं। और इसीलिए दोस्तों मैंने आपको पहले से इसके कनेक्शन बता दिए थे करके कि कैसे आपको कनेक्शन करने हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर मैसी हो गया है ये सर्किट। तो इस वजह से मैंने आपको पहले इसे बताया है इसका वर्किंग कैसे है वो अभी हम टेस्ट करते हैं। तो गाइज इस project का जो Circuit Diagram है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके Circuit Diagram को डाउनलोड कर सकते हैं और इस पूरे project को ईजिली बना सकते हैं। दोस्तों उस project के अंदर मैंने आपको इसका जो ये short circuit protection वाला बोर्ड है इसका दोस्तों उस Circuit Diagram के अंदर मैंने सिर्फ सिंबल आपको दिया है। लेकिन दोस्तों अगर आप इस सर्किट को बनाना चाहते हैं तो इसका सेपरेट मैंने Circuit Diagram आपको इस Video के अंदर दिया था, तो उसका ही यूज करके आप पहले इस सर्किट को बना सकते हो, उसे अटैच कर सकते हैं और इस कंप्लीट project को बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों अभी यहाँ पे फिलहाल के लिए मैं इसे ऐसे ही पैक कर देता हूँ और इसके बाद हम यहाँ पर इसकी टेस्टिंग करते हैं और बाद में मैं दोस्तों इसको इंस्टेंट ग्लू की मदद से फिक्स कर दूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं ब्लैक टेप का यूज़ करके इसे अभी फ़िलहाल के लिए पैक कर देता हूँ।
तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इस प्रकार से अभी फ़िलहाल के लिए मैंने पैक कर दिया है और बाद में मैं इसे इंस्टेंट ग्लू की मदद से अच्छी तरह से फिक्स कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी मैंने आपको कनेक्शंस बताए थे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मैंने सभी पार्ट्स को यहाँ पर इंस्टॉल करा है। ये हमारा चार्जिंग इनपुट के लिए सॉकेट है दोस्तों टाइप सी। ये हमारा डिस्प्ले हो गया। यहाँ पर दोस्तों हमें इंडिकेशन हो जाएगा चार्जिंग का और यहाँ से दोस्तों हमें short circuit protection का इंडिकेशन होगा। तो दोस्तों ये जो पोटेंशियोमीटर है इसका यूज करके हम वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन कर सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों ये हमारा ऑन ऑफ स्विच है और यहाँ से हम आउटपुट लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आउटपुट के लिए आप कुछ इस प्रकार से एक केबल का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी एक एडेप्टर की केबल है। इसमें दोस्तों मैंने आउटपुट में दो यहाँ पर एलिगेटर क्लिप्स लगा रखी हैं, तो इसका यूज करके भी आप इससे आउटपुट ले सकते हो। बट दोस्तों यहाँ पर मैं इसकी जगह पर दूसरी केबल का यूज करने वाला हूँ। तो इसे भी मैंने बनाया था दोस्तों, तो ये आप देख सकते हैं। तो इस केबल के अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी सारे कनेक्टर्स दे रखे हैं। इस केबल का यूज करके मैं मल्टीपल ऑप्शंस इसका यूज कर सकता हूं और अलग-अलग जगह पे मैं जो भी रिक्वायरमेंट वोल्टेज होगी उसका यूज करके वहां पर इनपुट कर सकता हूं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर भी कुछ इस प्रकार का सॉकेट है जो कि यहाँ पर इसके आउटपुट में लग जाएगा कुछ इस प्रकार से। चलिए गाइज अब हम यहाँ पर इसकी टेस्टिंग करते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे ऑन कर रहा हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर ये 9.8 वोल्ट पर यहाँ पर सेट है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसे 5 वोल्ट पर सेट करेंगे और इससे हम एक चार्जिंग का सर्किट टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर हम इसे 5 वोल्ट पर सेट कर देते हैं। तो जैसे ही गाइस आप देख सकते हैं ये 5 वोल्ट पर सेट हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर एक माइक्रो यूएसबी का चार्जिंग कनेक्टर भी है। तो इसका यूज करके हम किसी भी बोर्ड के अंदर चार्जिंग का भी कनेक्शन चेक कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास एक ये ब्लूटूथ डिवाइस है, तो इसमें मैं चार्जिंग को चेक करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ये चार्ज हो रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे वोल्टेज यहाँ पर कुछ वोल्ट आप देख सकते हैं यहाँ पर ड्रॉप लग रहे हैं। तो यहाँ पर हम इसे कांस्टेंट 5 वोल्ट पर सेट कर देंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों हम चार्जिंग भी इनपुट दे सकते हैं बोर्ड के अंदर और वहां पर टेस्टिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम चेक करते हैं इसे 3.8 या 9 वोल्ट पर सेट करके। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारे 3.9 वोल्टेज है हम उस पर सेट कर लेंगे इसे।
तो यहाँ पर 3.92 पर मैंने इसे सेट कर दिया है और इसके बाद दोस्तों इस वाले केबल को यूज़ करूँगा और इससे दोस्तों हम एक बोर्ड के अंदर ऑन करेंगे। तो ये हमारा एक एम्पलीफायर बोर्ड है जिसके अंदर मैं बैटरी वाले सॉकेट में इसे कनेक्ट कर दूंगा और दोस्तों इसके बाद हम इसे ऑन करके चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये बोर्ड हमारा ऑन हो चुका है। तो अगर हम इसमें स्पीकर लगाते हैं तो इसके बाद हम इसकी टेस्टिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस project का जो मेरा मोटिव था इसे बनाने का, वो मैं आपको बता देता हूँ। ज़्यादातर दोस्तों मेरे पास कुछ इस प्रकार के छोटे मिनी बोर्ड्स आते रहते हैं रिपेयर होने के लिए, या फिर दोस्तों काफ़ी सारे मेरे पास एक्सपेरिमेंट मुझे करना होता है तो वहाँ पर भी मुझे वेरिएबल सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। बट दोस्तों कभी-कभी यहाँ पर पावर कट की वजह से मैं अपने power supply का यूज़ नहीं कर पाता हूँ। तो दोस्तों इस वजह से मैंने इस वाले ऑप्शन को यूज़ करा है और ये रिचार्जेबल मैंने बनाया है दोस्तों। इसका यूज़ करके हम किसी बोर्ड के अंदर एट रैंडम कोई भी वोल्टेज दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने अभी आपको दिखाया 3.7 वोल्ट दे दिया दोस्तों मैंने। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर चेक करते हैं इसका जो short circuit protection है वो कैसा है। और यहाँ पर मैं आपको इसको चार्ज करके भी एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक टाइप सी चार्जर से इसे कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है और अब हम पावर ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर रेड लाइट ऑन हो चुकी है। तो ये हमें इंडिकेट करती है कि बैटरी हमारी चार्ज हो रही है। और दोस्तों जब बैटरी हमारी फुल चार्ज हो जाएगी तो ब्लू एलईडी ऑन हो जाएगी, जिससे हमें इंडिकेट हो जाएगा कि बैटरी हमारी फुल चार्ज हो चुकी है। तो ये था दोस्तों इसका चार्जिंग का सेक्शन। इसके बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि अगर इसका, तो दोस्तों इसके बाद अब हम चेक करेंगे इसका short circuit protection. तो दोस्तों इसके लिए फिर से हम केबल को कनेक्ट कर देते हैं और इसे हम ऑन करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस बार मैं इसे 3 वोल्ट पर पहले सेट करके दिखाता हूं, जिसमें हम चेक करेंगे कि अगर लोवेस्ट वोल्टेज में ये short circuit protection हमें प्रोवाइड करता है या नहीं। तो दोस्तों इसका मिनिमम वोल्टेज 3.6 तक जाता है। दोस्तों अगर आप मुझे कमेंट करते हैं तो मैं आपको इसका एक और वर्जन बनाकर दिखाऊंगा जिसके अंदर हम इसे और भी लो वोल्टेज तक ले जा सकते हैं, जैसे कि 1.2 वोल्ट। तो चलिए फिलहाल के लिए दोस्तों इसे ऑन करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैं एक एलईडी को ऑन करके देखूंगा। तो यहाँ पर मैंने एक ग्रीन कलर की एलईडी ले ली है और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ये वाली जो हमारी एलईडी है ये ऑन हो चुकी है। तो अब यहाँ पर दोस्तों मैं इसका short circuit का प्रोटेक्शन आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसे शॉर्ट कर देते हैं। तो डायरेक्टली भी हम शॉर्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पर मैं कुछ इस प्रकार से शॉर्ट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिएगा जब ये वोल्टेज हमारे शॉर्ट होंगे तो यहाँ पर एलईडी ऑन हो जाएगी और ये जो डिस्प्ले है ये हमारी ज़ीरो वोल्टेज शो करेगी।
तो आप देख सकते हैं वोल्टेज हमारे ड्रॉप हो गए और यहाँ पर एलईडी ऑन हो गई। और जैसे ही हम हटा देंगे दोस्तों short circuit को, तो हमारा ये जो एलईडी है दोस्तों, यानी कि जो सप्लाई है वो वापस से हमें मिल गई। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी को ये जो project है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। और अगर दोस्तों आपको ये project अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल की और भी वीडियोस को ज़रूर वॉच करिएगा और मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। तो फिर मिलेंगे आपके साथ एक और नए Video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, have a nice day, good day friends, जय हिंद।